आइए
नमस्ते सर।
बैठिए, अपना परिचय दे दीजिए। ध्यान रखिएगा कि नाम, जाति, धर्म, क्षेत्र, संप्रदाय आदि का उल्लेख ना आने पाए आपके परिचय में।
जी सर, मैंने अपना ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस और एंशिएंट history में कंप्लीट किया है। तथा सर मेरा UPPCS में यह सेकंड प्रयास है और सर यह मेरा द्वितीय इंटरव्यू है और सर मेरा सर ऑप्शनल ज्योग्राफी है।
ठीक है, आपने दो अटेम्प्ट लिया UPPCS का?
जी सर, ये सेकंड अटेम्प्ट है। सेकंड अटेम्प्ट है।
हाँ, और पिछली बार भी आपने इंटरव्यू दिया,
जी सर।
कहाँ कमी रह गई थी पिछली बार?
सर मेंस में थोड़े नंबर कम थे।
ठीक है, वैकल्पिक विषय आपने ऑप्ट किया है ज्योग्राफी।
जी सर।
इस बार मेंस कैसा हुआ है पिछली बार की तुलना में?
सर पिछली बार मेरा प्रथम प्रयास था, उसकी कमियों को मैंने दूर करने का प्रयास किया है।
नहीं, कैसा हुआ है, बेहतर हुआ है या फिर वैसे हुआ है जैसे पिछली बार हुआ था?
जी सर, ओवरऑल पिछली बार से काफ़ी बेहतर हुआ है।
इस बार इंटरव्यू में कुछ कम अंक मिलेंगे तब भी बात बनेगी।
सर यदि सर्वश्रेष्ठ पद के चयन के लिए मुझे इंटरव्यू में थोड़ा और पिछली बार से अधिक नंबर लाने की आवश्यकता है।
इंटरव्यू की तैयारी के लिए आपने क्या किया है?
जी सर, जो मैंने बेसिक बेसिक चीज़ें हैं इंटरव्यू के लिए जो आवश्यकता रहती है उस पर मैंने काम किया और अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर वर्क किया है। जी सर।
चलिए, किसे कहते हैं आत्मविश्वास? क्या होता है ये?
सर आत्मविश्वास वह होता है जो हमें जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है तथा अपने ऊपर विश्वास बनाए रखने की क्षमता प्रदान करता है।
अपने ऊपर विश्वास से क्या आशय है?
जी सर, मैं यह चीज़ पा सकता हूँ, मैं यह चीज़ें यदि प्रयास करूँगा, सही पाथ पर चलूँगा तो मैं यहाँ तक पहुँच सकता हूँ।
ठीक है, जरा अपनी स्ट्रेंथ बता दीजिए। दो।
जी sir, decision making and sir leadership qualities.
और वीकनेसेस में दो,
जी सर, मैं थोड़ा भावुक हूँ बस।
एक और।
जी सर, गाड़ी नहीं ड्राइव कर पाता हूँ।
अच्छा, ड्राइविंग नहीं कर पाते हैं।
गाड़ी
ठीक है, एक तो ये वीकनेस हो गई, ड्राइविंग नहीं कर पाते हैं, ये रोचक है। कोई बात नहीं, ड्राइवर वगैरह मिलेंगे ही, आप डिप्टी कलेक्टर बन जाएंगे तो।
लेकिन सर मैं सीखने का प्रयास करूँगा।
अच्छा, जाग्रफी वैकल्पिक विषय आपने चुन लिया,
जी सर।
ये बात समझ में नहीं आ रही है। ग्रेजुएशन में आपके इतने अच्छे अच्छे विषय थे, इकोनॉमिक्स आपने पढ़ा है, पॉलिटिकल साइंस आपने पढ़ा है, एंशिएंट history आपने पढ़ा है, सारे के सारे विषय तो अच्छे थे।
जी सर। सर इस परीक्षा में सर यह मेरा ज्योग्राफी विषय में जो चयन होता है यूनिवर्सिटी में, वह सर नंबर के हिसाब से होता है। और सर इस विषय में मेरी रुचि थी सर, मैं यह विषय पढ़ना चाहता था। और सर UPPCS में पिछले साल के रिकॉर्ड देखने पर यह महसूस होता है कि ज्योग्राफी विषय ने काफ़ी अच्छा किया है, इसलिए भी मैंने यह विषय का चयन किया। और सर इसके अंतर्गत में जो मैंने सीखा मैप के प्रयोग और सर डायग्राम, वह सर मैंने अन्य विषयों में भी प्रयोग किया है, जिससे सर मुझे काफ़ी बेनिफिट हुआ है।
शुरू में एक बात आपने बताई कि एडमिशन के समय क्या आपको इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस या history में एडमिशन नहीं मिला था पोस्ट ग्रेजुएशन में? सॉरी, पोस्ट ग्रेजुएशन तो आपने किया नहीं, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन आपने नहीं किया है, ज्योग्राफी आपने ऑप्ट किया है वैकल्पिक विषय के तौर पर, ठीक है।
नहीं सर।
ज्योग्राफी कैसे आपको कैरियर में आपकी मदद करेगा जब आप डिप्टी कलेक्टर बन जाएंगे तो?
जी सर, किसी भी क्षेत्र के प्रशासन को चलाते समय हमें यह ध्यान रखने की आवश्यकता होती है कि उसकी भौगोलिक स्थिति कैसी है। पर जैसे यदि हम यूपी के लिए कोई भी योजना बनाएंगे तो यदि वह यूपी तीन भागों में बटा हुआ है, भाबर एवं तराई के लिए हम अलग तरीके से योजना बनाएंगे, जो मध्य गंगा का मैदान है उसके लिए अलग तरीके से योजना बनाएंगे, और फिर जो हमारा बुंदेलखंड का एरिया है उसके लिए हम अलग प्रकार से योजना बनाएंगे।
मतलब आपके हिसाब से अगर भौगोलिक स्थिति जानने की क्षमता किसी में न हो तो उसको डिप्टी कलेक्टर नहीं बनना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए?
नहीं सर, मेरा यह कहने का मतलब नहीं है, लेकिन सर ज्योग्राफी विषय से अच्छे तरीके से जानकारी प्राप्त व्यक्ति अच्छे तरीके से प्रशासन चला सकता है। ज्योग्राफी हमें हेल्प करेगी। सर हमारा जो रहन सहन है, पहनावा है, वह भी हमारी ज्योग्राफी के हिसाब से ही कार्य करता है। सर जैसे मौसम गर्म होगा हम लोग सूती वस्त्र पे आ जाएंगे, मौसम ठंडा होगा कोट पे आ जाएंगे।
उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा बता दीजिए।
जी सर, उत्तर में सहारनपुर है सर, पश्चिम में शामली है सर, पूर्व में बलिया है और सर दक्षिण में सोनभद्र है।
बस ये चार जिले भौगोलिक सीमा निर्धारित करते हैं, बाकी और नहीं।
जी सर। जी सर, अलग अलग ज़िले भी लगते हैं, जैसे कि उत्तराखंड के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ, बिहार के साथ, राजस्थान के साथ, दिल्ली के साथ, नेपाल के साथ, मध्य प्रदेश के साथ, झारखंड के साथ, छत्तीसगढ़ के साथ।
कोई एक देश है जिसकी सीमा स्पर्श करती है?
जी सर, नेपाल की।
कहाँ, उत्तर की तरफ या पूर्व की तरफ?
जी सर, नेपाल की सीमा उत्तर पूर्व की तरफ टच करती है।
ठीक है। एक चर्चा में इधर रहा डूम्स डे ग्लेशियर, ज्योग्राफी क्या विद्यार्थी हैं, आइडिया है?
जी सर। सॉरी सर, क्षमा चाहूँगा।
थ्वाइट ग्लेशियर इसी को कहते हैं,
वाइट ग्लेशियर।
थ्वाइट ग्लेशियर क्या होते हैं?
सर मुझे अच्छे तरीके से नहीं मालूम, लेकिन सर ग्लेशियर बर्फ़ के जमे हुए टुकड़े होते हैं।
टुकड़े होते हैं।
क्षमा चाहूँगा सर मैं इस ऊपर।
ग्लेशियर से क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है?
जी सर।
समुद्र तटीय नगरों के डूब जाने का खतरा सामने है हम लोगों के, क्या कारण है उसके?
जी सर। जी सर, इसके ग्लोबल वार्मिंग इसके पीछे मुख्य कारण है, जिसकी वजह से सर ग्लेशियर पिघल रहे हैं। और सर ग्लेशियर के रहने से यह फ़ायदा यह रहता है कि यह सर एल्बिडो का काम करता है। और सर ये जब ग्लेशियर पिघलेंगे तो सर ये जो एल्बिडो जब कम होगा तो सर गर्मी इससे ज़्यादा और बढ़ेगी।
ठीक है, चलिए बताइए, उत्तर प्रदेश को अभी बजट में जो धनराशि का आवंटन किया जा रहा था क्षेत्रीय आधार पर, तो कितने क्षेत्र में बांट करके किया गया है?
जी सर। जी सर, उत्तर प्रदेश बजट में कि केंद्रीय बजट में?
उत्तर प्रदेश के बजट की बात कर रहे हैं।
क्षमा चाहूँगा सर अभी।
बुंदेलखंड क्षेत्र, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य उत्तर प्रदेश, चारों में से किसको सबसे ज़्यादा धनराशि आवंटित की गई है?
सर यूपी बजट में छः लाख नब्बे हज़ार करोड़ रुपये टोटल दिए गए हैं। सर ये मुझे क्षमा चाहूँगा, मुझे ये मालूम नहीं है।
तीन नए विश्वविद्यालय खुलने की बात है, कहाँ कहाँ, किन किन मंडलों में?
जी सर। जी सर, देवी पाटन में खुलेगा सर, मिर्ज़ापुर में खुलेगा और सर कुशीनगर में खुलेगा।
ठीक है। पांच धार्मिक शहरों के नाम बता दीजिए उत्तर प्रदेश के।
जी सर, प्रयागराज, वाराणसी, मथुरा, अयोध्या, कौशाम्बी।
कौशाम्बी भी धार्मिक शहर है,
सर वहाँ पे सर बौद्ध धर्म है, जैन धर्म है।
और कोई धार्मिक महत्ता कौशाम्बी की?
क्षमा चाहूँगा सर।
गंगा विलास क्रूज जानते हैं क्या है?
सर मैं यह अच्छे तरीके से नहीं जानता, लेकिन थोड़ा बहुत मैंने इसके बारे में सुना है।
क्या जानते हैं बताइए?
सर यह यात्रा वाराणसी से लेके असम तक के लिए
ठीक है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनका उद्घाटन किया था।
हम्म।
और क्षमा चाहूँगा
अभी बजट में एलोकेट हुआ है वाराणसी के लिए रोपवे बनने की बात है काशी विश्वनाथ मंदिर के दर्शन के लिए। तो कहाँ से कहाँ तक बनना है इसको?
क्षमा चाहूँगा सर।
प्रयागराज में महाकुंभ कब लगेगा?
2025 में।
2025 में लगेगा। कब से हैं आप प्रयागराज में?
जी सर, मेरा बचपन यहीं गुजरा है।
तब तो प्रयागराज के बारे में सब कुछ आपको पता होगा।
जी सर, थोड़ा बहुत अच्छे तरह जानता हूँ।
महाकुंभ के लिए कितने बजट की धनराशि का एलोकेशन हुआ है
पच्चीस सौ करोड़ रुपए,
और प्रयागराज के लिए टोटल?
पचास करोड़ रुपए।
नहीं, टोटल बताइए, महाकुंभ और प्रयागराज सबका मिला करके कितने धनराशि आवंटित की गई है?
सर, महाकुंभ के लिए पच्चीस सौ करोड़ रुपए किए गए हैं।
हाँ वो तो ठीक है। टोटल टोटल
सर, यह मुझे क्षमा चाहूँगा सर।
ठीक है। प्रयागराज की सीमा को कितने ज़िले स्पर्श करते हैं और कौन कौन से?
सर, कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़, जौनपुर और सर क्षमा चाहूँगा।
हम्म हम्म ठीक है सर।
नहीं, ज्योग्राफी के विद्यार्थी हैं आप और तब भी ज्योग्राफिकल क्वेश्चंस पर इतनी बार क्षमा क्यों मांग रहे हैं?
जी सर। जी सर।
हाँ, ठीक से नहीं पढ़े हैं क्या ज्योग्राफी को?
सर पढ़ा है सर।
बजट पर जो भी सवाल किए गए सब में आपने क्षमा चाहूँगा कहा, जबकि आप इकोनॉमिक्स के विद्यार्थी हैं। तो बेसिक इंटरेस्ट आपका कहीं और है क्या?
नहीं सर।
नहीं, मैं एक सवाल कर रहा हूँ कि कहीं ऐसा तो नहीं कि लिटरेचर वगैरह में आपके रुचि हो और इकोनॉमिक्स में फंस गए थे,
नहीं सर।
ऐसा नहीं था। अच्छा, एंशिएंट history आपका फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में था या थर्ड ईयर में भी था?
फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में था।
पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स थर्ड ईयर तक था, यही ना?
जी सर। जी सर।
पॉलिटिकल साइंस को आप कैसे डिफाइन करेंगे? What is political philosophy, what is political science अगर कोई पूछ ले तो क्या कहेंगे आप?
जी सर, पॉलिटिकल साइंस एक मेरे हिसाब से वैज्ञानिक विषय है जो सर तर्क सम्मत के हिसाब से चलता है। सर यह इसमें कुछ बातें कला की भी रहती हैं।
नहीं, मैंने यह तो किसी भी विषय के लिए कहा जा सकता है, ज्योग्राफी के लिए भी आप यही कह सकते हैं, इकोनॉमिक्स के लिए। पॉलिटिकल साइंस को आप कैसे डिफाइन करेंगे?
एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट के रूप में, डिसिप्लिन के रूप में उसका कुछ डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी ना, तो क्या हैं, किस चीज़ का अध्ययन करता है political science?
Political science sir राज्य का अध्ययन करता है।
तो ये बात पहले आनी चाहिए अपने आपके उत्तर में। और किस चीज़ का अध्ययन करता है?
जी सर, जनसंख्या, संप्रभुता, सरकार, शासन, प्रशासन।
और इकोनॉमिक्स किस चीज़ का अध्ययन करता है? इकोनॉमिक्स को परिभाषित कर सकते हैं, छोटी सी परिभाषा कोई बताइए।
सर अर्थशास्त्र सर धन का विज्ञान है। सर अर्थशास्त्र के अंतर्गत में हम उत्पादन और वितरण के संसाधनों पर किसका आधिपत्य है इसके बारे में हम।
आपने एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री हुए माल्थस, उनका नाम सुना है?
जी सर।
उनकी क्या थियरी है?
सर उन्होंने जनसंख्या के ऊपर सिद्धांत दिया था।
तो क्या उसका रिपरकशन क्या हुआ, मतलब थोड़ा सा एलेबरेट करिए उसको।
जी सर। जी सर, उन्होंने कहा था कि जो जनसंख्या बढ़ती है वह सर गुणोत्तर माध्य में, में बढ़ती है, और फिर जो हमारा जो खाद्यान्न रहता है वह सर समांतर माध्यम में बढ़ता है, और सर एक समय के बाद सर जनसंख्या विस्फोट की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी।
तो ये बताइए कि उसके बाद दुनिया में, दुनिया पर क्या असर पड़ा इसका, इस थियरी का?
सर जो सर उनकी थ्योरी थी सर वह उस समय के विचारकों के लिए एक अच्छी चीज़ थी कि उससे लोग विचार जागे, लेकिन सर यह थ्योरी सही तरीके से सटीक नहीं बैठती है, क्योंकि सर अभी भी अगर उनका हम लोग देखेंगे तीन से चार के बाद तो सर यह जो थ्योरी है वह फेल कर जाती है।
अच्छा, मैं अगर कहूँ कि माल्थस ने थियरी ऑफ पॉपुलेशन जो दिया उसके बाद ही इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन शुरू हुआ, क्योंकि जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही तो उसको खिलाने के लिए संसाधन भी चाहिए। तो मेरा कथन सही है कि गलत है आपकी निगाह में?
हम्म। क्षमा चाहूँगा सर, मेरा इसके ऊपर अध्ययन थोड़ा कम है।
माल्थस की theory of theory of population Industrial revolution से कहीं जुड़ी है या नहीं जुड़ी है, इस पर कुछ है आपका अध्ययन?
ji sir. क्षमा चाहूँगा सर।
आपके, आप चूँकि अपनी यूनिवर्सिटी का नाम लिखे ही दिए हैं, तो आपके डिपार्टमेंट के एक बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हुए थे
जी सर। जी सर।
जे के मेहता साहब, उनका क्या कंट्रीब्यूशन है इकोनॉमिक्स में?
जी सर। जी सर, उन्होंने कहा था कि अधिकतम सुख इच्छा रहित अवस्था में होता है।
तो माल्थस का सपोर्ट करते हैं कि इनका विरोध करते हैं?
क्षमा चाहूँगा सर।
जीडीपी क्या होता है?
मैम, एक वर्ष के भीतर एक देश की भौगोलिक सीमा के अंतर्गत में प्राथमिक सेक्टर, द्वितीय सेक्टर और तृतीय सेक्टर के अंदर उत्पादित साधनों का अंतिम मौद्रिक मूल्य जो होता है वह जीडीपी कहलाता है।
ये प्राथमिक सेक्टर, द्वितीय सेक्टर, इनके बारे में बताइए क्या क्या है।
मैम, प्राथमिक सेक्टर के सेक्टर के अंतर्गत में कृषि आता है, खनन आता है, मत्स्य आता है। और मैम, द्वितीय सेक्टर के अंतर्गत में विनिर्माण गतिविधियाँ आती हैं। मैम, तृतीयक सेक्टर के अंतर्गत में सेवा क्षेत्र आता है।
अभी एक योजना बनी है पीएम स्वनिधि योजना, ये क्या है?
मैम, पीएम स्वनिधि योजना स्ट्रीट वेंडरों के लिए है।
हम्म।
इसके अंतर्गत में दस हज़ार रुपये प्रदान किए जाते हैं कि ताकि वह अपने स्वरोजगार की, अपने रोजगार के लिए उनको बेहतर अवसर प्राप्त हो सकें और वह स्वरोजगार कर सकें।
तो उसमें सरकार उनको क्या सुविधा दे रही है?
मैम, ऋण की सुविधा प्रदान करती है। दस हज़ार रुपये ऋण देंगे, एक साल के बाद वह उनको चुकाना रहता है।
ऋण के। ये पीएम श्री स्कूल योजना भी कोई योजना आई है, वो क्या है?
मैम, इसके बारे में मुझे थोड़ा सा पता है, अगर आप मैम, ये स्कूल को वो बेहतर बनाने के लिए आई है।
बताइए।
जी मैम।
बस ये तो जाहिर सी बात है, स्कूल योजना तो बेहतर बनाने के लिए ही आई। और कुछ?
मैम, इसके बारे में अभी मैंने अध्ययन नहीं किया।
अभी आजकल चर्चा में काफ़ी है ये बागेश्वर धाम, तो किन के बारे में चर्चा हो रही है, कौन है ये, क्या नाम है इनका और किस पर पक्ष में हो रही है?
मैम, बागेश्वर बाबा ने जो चीज़ें कही हैं वह उनकी धार्मिक स्वतंत्रता है, जो हमें अनुच्छेद 25, 26, 27, 28 के तहत प्राप्त है। और कोई भी व्यक्ति यदि वह अंधविश्वास नहीं फैला रहा है और वो अपना धार्मिक कर्तव्य कर रहा है तो
हिंदू राष्ट्र की मांग उचित है या अनुचित है?
सर संविधान के हिसाब से हमारा राष्ट्र पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है। जी मैम।
क्या नाम है जिनके ऊपर चर्चा हो रही है? बागेश्वर बाबा बोलते हैं उनको?
जी सर, जी मैम, उनका नाम लोग ऐसे बोलते हैं बागेश्वर बाबा।
नाम क्या है उनका?
क्षमा चाहूँगा मैम।
आपको नहीं पता?
नहीं मैम।
सनातन धर्म की बात कर रहे हैं, जो सर ने वही पूछा, तो क्या है सनातन धर्म?
मैम, जो हमारे यहाँ धर्म की व्याख्या की गई है वह कहा जाता है कि जो हम धारण करें, जो मैम हम धारण करते हैं वो हम धारण करते हैं नैतिक मूल्य। तो मेरे ख्याल से जो हम नैतिक मूल्य धारण करते हैं मैम, हम लोग सत्य से नहीं विमुख हो सकते हैं, अहिंसा से विमुख नहीं हो सकते हैं। Yes ma'am.
आप मुझे ये बताइए कि अभी जो जी ट्वेंटी हुआ आ, क्या एक समिट हुआ था उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? पता है जी ट्वेंटी क्या है? पहले ये तो बताइए मुझे है क्या?
मैम जी ट्वेंटी उन्नीस देश हैं और मैम इसमें यूरोपियन यूनियन शामिल है।
हम्म
और मैम इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी।
हम्म
और मैम इसका अट्ठारहवां सम्मेलन भारत में होगा। मैम इसके लिए उत्तर प्रदेश के चार शहर को चुना गया है, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी और ग्रेटर नोएडा।
अगर आप एक सम्मानित पद के जिसके लिए आपने अप्लाई किया है डिप्टी कलेक्ट्रेट के लिए अगर आप चयनित हो जाते हैं तो जैसे नुपुर शर्मा जैसा एक कथित केस हुआ था और आपके दौरान अगर उस तरह का कोई केस होता है तो आप कैसे हैंडल करेंगे?
यस मैम।
और सबसे पहला कदम आपका क्या रहेगा?
मैम जो भी पहले तो मैं इस मामले को पूरी छानबीन करूँगा, मैम जो इसकी जांच करने का आदेश दूंगा और मैम जो भी दोषी रहेगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
अगर सब अगर मान लीजिए उस समय माहौल इस तरह गर्म है और दंगा फसाद का नौबत है और हो लोगों में काफ़ी हड़कंप मचा है तब कैसे सिचुएशन करेंगे? तब आप छानबीन करेंगे कि पहला स्टेप क्या होगा आपका?
मैम पहले तो मैम शांति की अपील की जाएगी और मैम पर्याप्त मात्रा में पुलिस बल किया जाएगा और मैम पेट्रोलिंग की जाएगी, चौकसी बढ़ाई जाएगी और मैम लोगों से शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की जाएगी।
हिंसा और हिंसक क्या है?
मैम जो व्यक्ति हिंसक होता है वह हिंसा करता है, जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ।
तो क्या है हिंसा क्या होती है? हिंसा करना हिंसक होना ये मतलब समझाइए ना। मुझे मत मैं मुझे अर्थ ही नहीं पता इसका आप मुझे अर्थ समझाएंगे।
क्षमा चाहूँगा मैम।
चलिए ठीक सर।
भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है,
जी सर।
कब से कब तक अध्यक्षता करनी भारत को?
जी सर, एक दिसंबर 2022 से लेके 30 नवंबर 2023 तक।
ठीक है, बढ़िया। अध्यक्ष कौन है इसके?
जी सर, भारत है।
भारत को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है?
क्षमा चाहूँगा सर।
प्रधानमंत्री जी हैं ना उसके अध्यक्ष।
जी सर।
थीम क्या है जी ट्वेंटी की?
जी sir, one earth one family one future, वसुधैव कुटुंबकम।
क्या है वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ?
सारा पृथ्वी हमारा घर है।
वसुधैव कुटुंबकम ये सेंटेंस कहाँ का है?
सर उपनिषद से लिया गया है।
ये संस्कृत जो है उपनिषद की भाषा तो नहीं है, तो बहुत बाद की भाषा लग रही।
सर जहाँ तक मुझे याद है उपनिषद से लिया गया है।
चलिए अभी इधर सीजीआई ने स्टेटमेंट आया है, कल की बात है मेरे ख्याल से। छात्र आत्महत्या कर रहे हैं,
जी सर।
इस पर उन्होंने बोला है कि संवेदनशील होने की ज़रूरत है हमको, या फिर जो स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, तो प्रतिष्ठित संस्थान बनाने की ओर अब तक पचहत्तर साल तक प्रयास किए, अब उनको किस दिशा में प्रयास करने की ज़रूरत है, किस तरह का संस्थान बनाने की ज़रूरत है कि लोग आत्महत्या न करें, आत्महत्या रोके छात्रों के बीच में, इसके लिए एक शब्द उन्होंने दिया है।
जी सर।
पढ़ा है नहीं आपने आज का अखबार?
नहीं सर। सर मैंने यह हेडिंग नहीं देखी है।
कौन सा अखबार पढ़ते हैं आप?
इसे मैं सामान्यतः दैनिक जागरण पढ़ता हूँ।
कौन है संपादक इसके?
क्षमा चाहूँगा सर।
ठीक है, अच्छा लगा आपसे बातचीत करके। अब आप जा सकते हैं।
धन्यवाद। नमस्ते।
हेड
मैडम
हम्म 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 बैठिए। कैसा रहा आपका इंटरव्यू?
जैसे मुझे लगता है कि जैसे ज्योग्राफी के ऊपर मतलब कि ऑप्शनल में उस पर थोड़ा काम करना है तो मुझे हमेशा लगता है।
हम्म हम्म
और फिर जैसे इकोनॉमिक्स हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, इसकी जो छोटी छोटी परिभाषा है और जो एयू में मेरे दो से तीन साल में जो सब्जेक्ट रहे हैं उसको पूरा एक बार देख लेना है।
हम्म।
और फिर इसके अलावा इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी की परिभाषा अच्छे तरीके से। और सर जैसे आपने ग्लेशियर की परिभाषा पूछी थी वह नहीं। और सर जैसे जो छोटे छोटे ज्योग्राफिकल टर्म्स हैं उसको अच्छे तरीके से एक बार उसकी सारी की परिभाषा देखना।
चलिए, अच्छी बात है कि आपको आइडिया है कि क्या क्या चीज़ें आपको पढ़ना बाकी है अभी। आपके पास समय भी है।
जी सर, सोलह मार्च।
जो हम लोग सलाह देना चाहेंगे, ख़ास तौर से पर्सनालिटी ट्रेट्स से जो रिलेटेड हैं आपके,
जी सर।
ये जो आप ऐसे हाथ करके बढ़ा करके आने के लिए पूछते हैं ना, आते समय कुछ ऐसे आप हाथ बढ़ा रहे थे, ये तरीका ठीक नहीं।
इसे स्कूल वाली आदत लग रहा है अभी।
हाँ, तो ये आदत अच्छी नहीं, छोड़िए इसको, और आराम से आपके पास समय है तब तक आप इसको छोड़ लेंगे।
जैसे सर मतलब कि ये जैसे इसको केवल गेट खोल के केवल ऐसे सीधा आ जाए बस।
हाँ, सीधा आइए ना,
नमस्ते।
नहीं, मैं ये कमेंट पूछी।
वहीं पूछिए, वहीं से मैं आई कमिंग सर।
हम्म, जी।
ठीक है, आ जाइए, आ जाइए,
पैर पैर हाथ पीछे बिल्कुल मत मारिए।
अच्छा मैं करूँ सर?
आराम से आप खड़े रहिए, मतलब ऐसे बढ़ाते हैं कोई ज़रूरत नहीं है।
और एक बार में बोर्ड को नमस्ते कर लीजिए, बार बार सबको करने की ज़रूरत नहीं है। कहने के बाद बैठ जाइए thank you बोल करके।
सर जैसे मैंने एक जगह बोला था, जैसे एक जगह लोग बोल रहे थे कि आप पहले जो मेन रहेंगे उनको आप करिए, और सर बोले कि अगर कोई महिला बैठी हुई तो उनको ज़रूर करिए।
नहीं, ठीक है, महिला बैठी आप कर सकते हैं। एक बार में आप बोर्ड को नमस्ते कर लीजिए। चार लोग पांच लोग बैठे हैं, कोई एक महिला है तो आप कर लीजिए अलग से, लेकिन सबको अलग अलग मत कीजिए।
जी सर।
हालांकि आप चेयरमैन की तरफ मुखातिब होकर के एक बार में कर लेंगे तो मान लिया जाता है कि आपने सबको कर लिया, लेकिन ठीक है आप महिला हैं तो आप कर लिए। चलते समय जब आपका इंटरव्यू समाप्त हो जाए, जाने लगी, तो फिर दोबारा यही काम दोहराने की ज़रूरत नहीं। आप एक बार में thank you बोल दीजिए, thank you बोल करके आप जा सकते हैं।
जी सर।
सिटिंग पोस्चर पर थोड़ा सा, हाँ, पूरे चेयर में बैठिए और थोड़ा सा पैर के बीच में गैप कर सकते हैं।
जी सर। सर जैसे बोला जाता है ना कि लड़कों को ऐसे बैठने की आदत होती है, वो उनको थोड़ा जगह ज़्यादा जा रही तो इस तरह बैठना चाहिए।
नहीं, आप कैसे ही बैठिए, थोड़ा सा पैर के बीच में गैप रहे तो ठीक है।
अच्छा जी सर, ऐसे?
नहीं, ये मत फैलाइए, पंजे पंजे जो पंजे आपके दोनों हैं उनके बीच में गैप करिए ना।
जी सर।
थोड़ा और कर लीजिए, एड़ी से लेकर के। हाँ
जी सर।
हाँ, थोड़ा और पीछे रख सकते हैं आप, और सीधा बैठिए। आप बैठे थे टेढ़े बैठे थे, आप ऐसे बैठे थोड़ा एनर्जेटिक लग रहे हैं ना।
जी सर।
बस इन बिंदुओं पर ध्यान दीजिए, बाकी आपको पता है कहाँ कहाँ पढ़ना है। ठीक है।
ये वाली बटन तभी बंद करिए जब टाई लगानी हो।
जी सर।
अगर टाई नहीं लगाना है तो उसको खुली रखिए।
एक और बात ध्यान में आई है।
टाई लगाएंगे सर।
हाँ, बटन आपने बंद किया है सर, बता ही रहे हैं। दूसरी बात की, जब सर आपकी कुछ कमियों को गिना रहे थे, बता रहे थे, उस समय आपका जो हंसने का पोस्चर था, जो सीन थी, वो ठीक नहीं लग रही थी।
नहीं सर, मतलब तो
अपनी ही कमी पर मुस्कुराना तो ठीक है, चलिए हंसते मुस्कुराते आप पूरा समय गुजारिए, लेकिन जब आपकी कमी इंगित की जा रही हो तब थोड़ा सा आप गंभीर रहिए ना।
जी सर, ये बात।
आपको उस समय हंसी आ रही थी, हमने मार्क किया था,
जी सर।
आपको नहीं ध्यान होगा, तो इन बिंदुओं पर ऐसी गलती मत कीजिए।
जी सर।
बाकी ठीक है।
और सर मतलब जैसे हमको जो थोड़ा बहुत अगर अपने तरफ से आपको लगे कि ये इन चीज़ों पे काम करने की आवश्यकता है पढ़ने की, उसके ऊपर।
बताया तो हमने, अखबार ठीक से पढ़ करके जाइए। बहुत सारे सवालों में आपने क्षमा मांगा, तो अखबार तो पढ़ के जाइए ना। जो अखबार पढ़िए उसका संपादक वगैरह पता होना चाहिए।
जी सर, जैसे
आप नियमित पाठक हैं ना किसी अखबार के, तो संपादक वगैरह पता होना चाहिए।
दैनिक जागरण के तो।
कौन सी खबर किस पेज पर छपती है, खेल की खबरें कहाँ छपती हैं, संपादकीय कहाँ छपता है, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। लोकल खबरें, इन सब के लिए पेज निर्धारित हैं। जो रोज़ अखबार पढ़ता है, अपेक्षा की जाती है कि इन बातों को जाने। ठीक है, best of luck.
Thank you sir.